दर्शकों नमस्कार, मैं हूँ रानी शर्मा, MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। गोसे खुर्द के अधूरे नहरों ने की ओपारा के किसानों की जिंदगी बर्बाद। विदर्भ के सबसे बड़ी और सबसे प्रलंबित गोसे खुर्द परियोजना के एक तरफ जहाँ किसानों की जिंदगी में हरित क्रांति लाने वाली थी, वहीं दूसरी ओर गोसे खुर्द के अधूरे नहरों ने हरित क्रांति के बजाय किसानों की जिंदगी बर्बाद करना शुरू कर दिया है। गोसे खुर्द परियोजना के लेफ्ट केनाल का निर्माण कार्य धीमी गति से शुरू है। अब तक लाखांदुर तहसील के टेल तक नहरें नहीं बने हैं। बताते हैं कि विगत 25 वर्षों से नहरों का काम अधूरा ही चल रहा है। नतीजन अधूरे नहरों की वजह से बारिश का पानी सरल तरीके से निकासी नहीं हो रहा है। लाखांदुर तहसील के ग्राम ओपारा के किसानों की जमीन को आधे अधूरे नहरों ने नाले में तब्दील कर दिया है। करीबन तीन एकड़ जमीन में नहरों का पानी जाने से जमीन की पाँच से छह फीट गहरी मिट्टी बह के चली गई है। अब तक वहां जमीन की जगह नाला दिखाई दे रहा है। गोसे खुर्द परियोजना, जिसका भूमि पूजन पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी के हाथों किया गया था, उसे अब 30 साल से भी ज्यादा का समय हो चुका है, लेकिन सरकार और प्रशासन की अनास्था से गोसे खुर्द परियोजना किसानों के जीवन में हरित क्रांति लाने के बजाय किसानों की जिंदगी बर्बाद करने में लगी है। आइए देखते हैं हमारे भंडारा ब्यूरो चीफ निषाद लांजेवार की खास खबर।
गोसेखुर्द धरण किसानों के लिए वरदान समझकर यहाँ बनाया गया, हजारों करोड़ रुपए इसके ऊपर खर्चा किया गया। सपने दिखाए गए कि आने वाले दिनों में किसानों के लिए सिंचाई की व्यवस्था हो जाएगी और सिंचाई के माध्यम से किसानों का भला होने वाला है, उसका आर्थिक लाभ होने वाला है। ये एक बात बिल्कुल सच है कि अगर सिंचाई की व्यवस्था हो जाती है, पानी की व्यवस्था हो जाती है तो किसानों की फसल भी बढ़ेगी, उनकी आर्थिक उन्नति होगी। ये बिल्कुल बात सच है। लेकिन जिस तरह से पिछले 25-30 वर्षों से गोसे खुर्द का निर्माण कार्य में जो बाधाएं आ रही है, जो धीमी गति से काम हो, निर्माण कार्य होते आ रहा है, उससे पिछले 20 से 25 वर्षों से किसानों का फ़ायदा नहीं, उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है। कई किसानों की ज़मीनें बर्बाद हो चुकी है, फसलें गई है, आर्थिक नुकसान हो चुकी है, लेकिन अभी तक के किसानों को उनके खेत तक पानी पहुंचाने में गोसे खुर्द या राज्य सरकार नाकामयाब हो चुकी है। मैं अभी इस समय पर आ, ऐसे एक जगह पर खड़ा हूँ। ये जो कैनल आपको दिखाई दे रहा हूँ, मैं दिखाई दे रहा है, ये कैनल आ रहा है बिरली राजनी करांडला होते हुए ओपारा। ये कैनल तो बनाया गया है, पिछले 10-12 वर्षों से इसका काम पूरा किया गया, लेकिन ये कैनल जहाँ ओपारा के पास में नाला है वह नाला तक नहीं जोड़ते हुए केवल बीच में ही इसका काम रोका गया। इस वजह से जहाँ से काम रोका गया उसके आगे कम से कम 12 से 15 हेक्टर जगह किसानों की है, लेकिन जिस जगह काम रोका गया उस जगह पानी आकर पूरा का पूरा पानी किसानों के खेत में जाता है। आज की खेती की हालत इस तरह से बदतर हो गई है कि पूरी की खेती की मिट्टी बह के चली गई है, खेत नाले नाले के अंदर तब्दील हो गए, रूपांतर हो गए। आज पिछले 10 से 12 साल से क्षतिग्रस्त किसान अपने धान की फसल नहीं ले सकते, लाखों रुपए का नुकसान हर साल उनका होते आ रहा है। एक तरफ किसानों का लाभ होगा करके बताया गया, लेकिन दूसरी तरफ किसानों का भारी नुकसान यहाँ पर होते आ रहा है और किसान बहुत ही चिंताग्रस्त यहाँ पर है। आइए हम हमारे यहाँ कुछ किसान भाई यहाँ पर खड़े हैं, उनसे हम बात करते हैं कि उनकी क्या हालत है। आप अपना नाम बताइए और इस कैनल की वजह से आपकी क्या क्षति हुई है,
जेठूजी जगन राऊत राहणार ओपारा.
क्या दिक्कत है आपको?
वो दिक्कत म्हणजे कौन सी आहे आपली नुकसान होत आहे.
नुकसान झालेली आहे.
झालेली आहे. दहा वर्ष झालं आपल्याला उत्पन्न होत नाही.
ये कैनल मतलब कैनल से नुकसान हो चुकी है, इसके बारे में आपने कोई शिकायत वगैरह की है, कंप्लेंट की है, मतलब विभाग को बताया क्या, अधिकारी को बताया क्या इसके बारे में?
हो कॅनलसुद्धा नाही. नहीं. बताए ना दोन चार बार.
लेकिन कुछ नहीं कर रहे, कितनी नुकसान हो गई आपकी?
कुछ नहीं करा. बहुत नुकसान है ना जी आपली.
अच्छा,
क्या तुमने देखा ना अभी?
हाँ,
मग दस साल हो गए.
आपका नाम क्या है?
पुरुषोत्तम जगन राऊत ओपारा.
अच्छा, आपको क्या तकलीफ है?
आपलो आपको तकलीफ पाणी से आपल्या शेतमध्ये शेतीमध्ये जात आहे, आपली नुकसान होत आहे, आपले नाले पडले आहेत शेतीमध्ये, आपणाला फसल घेत नाही, घेता येत नाही. त्याच्यामुळे म मा कास्तकाराचा मन खट्टा झालेला आहे. त्याच्यासाठी आपणाला भरपावती मिळावी हवी आहे आपणाला भरपावती.
अच्छा, आपका क्या नाम है?
उत्तम जगनजी राऊत रा राहणार ओपारा.
<coughs> आपको क्या तकलीफ है?
तेच तेच व्यवस्था आहे जी.
अच्छा, आपकी भी खेती मतलब अच्छा, ये कैनल की वजह से आपकी खेती डूब जाती है,
तेच ठीक आहे. आपली आपली खेती आहे. कसं डूब जाते
डूब जाते ना,
है ना?
डूब जाते.
हर साल मतलब धान की फसल नहीं होती।
हर साल हर साल फसल नहीं होती.
हर साल त्रास होत आहे आपल्याला.
त्रास.
अच्छा, और उसके बारे में कुछ शिकायत वगैरह की आपने?
शिकायत वगैरे काही नाही.
मतलब तकरार तकरार की है क्या आपने?
तक्र तक्रार नाही. तक्रार केली आहे हो तक्रार केली आहे.
अच्छा, तो ये मतलब गोसे खुर्द के जो अधिकारी वो आते नहीं है ना?
नाही आतेच नाही आते नाही.
आते नहीं। अच्छा, और कहना है कि क्षति तो होती है, कई बार शिकायत भी की जाती है, लेकिन इनकी शिकायत कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। 10 से 12 साल से ये ये पूरी पर चल रहे हैं, लेकिन 10 से 12 साल तक अभी तक के कोई मतलब यहाँ तक के पानी आता है, लेकिन पानी का रिसाव जहाँ मतलब जहाँ पर से मतलब आना बंद हो जाता है, यहाँ से आगे कहाँ रिसाव होने होने होगा, नाला कहाँ तक है, नाला टेलिंग तक पानी जाना चाहिए, लेकिन वो नहीं करते, बीच में ही छोड़कर ये गोसे खुर्द के अधिकारी भाग गए, काम बंद कर दिया दिया गया। मसलन क्या होता है कि यहाँ तक पानी आता है और पानी जिधर उधर फैल जाता है, उस वजह से पूरे खेतों के अंदर पानी जाने से धान की फसल या अन्य कोई भी फसल रहे उसके भारी नुकसान होती है। हम <clears throat> हमारे यहाँ के कांग्रेस के एक कार्यकर्ता है, नेताजी हैं, इनसे हम बात करेंगे। आप सर जी, आपका अपना नाम बताइए और इसके बारे में आपने क्या मतलब शिकायत की या अधिकारी से मिले और आपको क्या जवाब मिला?
मेरा नाम लेखराम हरिश्चंद्र ठाकरे, मैं ग्राम पंचायत सदस्य हूँ तथा तालुका कांग्रेस महासचिव हूँ। मैंने दो तीन साल पहले एक गोसेखुर्द प्रकल्प के जो अधिकारी है उनको शिकायत की थी कि ये जो कालवा है ये बीच ने आप बीच में आपने छोड़ दिया है, इनके वजह से ये दस बारह जो हेक्टर ज़मीन है यहाँ की क्षतिग्रस्त होते हैं। आज के दिन तो आपने देखा ही है कि सात आठ फीट अंदर इतना जैसे नाला जैसे ही पूरा हो गया है। आज उन काश्तकार के तरफ देखने के बाद आदमी को जब अच्छा नहीं लगता कि वो लोग जो शेतकरी है, खेती के वजह से उनका जो पेट पानी चलता है, लड़की की शादी हो या कोई भी कार्यक्रम हो, खेती के ऊपर ही उनका जीवन है। वो आज जीवन कैसे व्यतीत करेंगे। हमने जब जब गोसेखुर्द वालों को बोला कि कुछ तो भी हमको मदद दो, यानी कि अभी समझो लाखों रुपए की हमारी नुकसान हो रही है, लाखों नहीं लेकिन कम से कम जो खेती के लिए लगता है। जब भी जैसे कि आपने देखा एक फसल हमारी चली गई है, अभी दोबारा पेरनी करनी पड़ेगी, लेकिन वक्त नहीं रहा। जो एक पेरनी का वक्त रखता है वो वक्त नहीं रहता, उसकी वजह से अच्छी फसल भी नहीं आती। इसलिए ये एक ही कालवा ऐसा है, ऐसे नहीं है, हमारे ओपारे में ऐसे तीन कालवे हैं जो बीच में छुड़े हुए हैं, जिनके वजह से मेरे हिसाब से कम से कम मैं तीनों कालवे की तरफ देखने के लिए गया तो कम से कम सौ एकड़ से ज़्यादा ज़मीन पानी के नीचे आ रही है, फसल भी पूरी गई है, गई हुई है। और किसान भाई बोलो तो पूरे गरीब है। आज पूरे राज्य में देख रहे हैं आप, हर कोई फांसी लग रहा है, हर कोई आत्महत्या कर रहा है। ये इतने सारे प्रॉब्लम होने के वजह से वो आत्महत्या कर रहे हैं। और मेरे हिसाब से राज्य सरकार को या केंद्र सरकार को किसानों की तरफ जिस तरह से देखना चाहिए, जिस नज़रिए से किसानों का काम करना चाहिए, उस नज़रिए से कर नहीं रहे, सिर्फ प्रोपोगंडा कर रहे, tv के ऊपर दिख रहे, अपनी सिर्फ प्रसिद्धि कर रहे, वो किसानों की तरफ कोई किसी प्रकार का ध्यान नहीं दे रहे हो।
तो अभी अभी इसके बारे में आपने क्या मांगे?
मेरा कहना यही है कि जो किसान भाइयों का इतना सारा नुकसान हो रहा है, मेरा कहना राज्य सरकार से या केंद्र सरकार से यही है कि आप खुद की टीम यहाँ पे भेजिए, खुद अपने आंखों से देखिए। अगर हमारा कहना जो आपको गलत लगता हो तो आप खुद की टीम देखिए और उन काश्तकार भाइयों से मिलिए कि उनकी व्यथा क्या है। आज अगस्त महीना चल रहा है, अगस्त महीना जा रहा है, हमारे खेती के लिए अगस्त महीने से पहले ही जो अपना रुपाई बोलते हैं रोने की, वो होनी चाहिए, तभी फसल अच्छी आती है। लेकिन आज उनकी फसल पूरी चली गई है। वो दो चार बार मेरे तरफ आए तो रो रहे थे, लेकिन मैं भी सादा एक कार्य करता हूँ, मेरे हाथ में जितना है उतना कर रहा मैं। मैं न्यूज़ वालों को बुलाया, आपके तरफ आपके पास जो कुछ समस्या है वो इनके तरफ से भेजने की मैं हम प्रयास कर रहे हैं। हमें आपसे यही है विनती है कि जो मेरे किसान भाइयों को नुकसान हो रही है उनके तरफ आप ध्यान दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान भरपाई आप देंगे, यही हम आशा करते हैं।
तो ये किसानों की व्यथा आपने सुनी है। गोसे खुर्द कहने के लिए तो हरित क्रांति लाने वाला है, लेकिन फिलहाल किसानों के ज़िंदगी में कोई हरित क्रांति नहीं है, उनकी ज़िंदगी बर्बाद होने का बर्बाद होने के कगार पर। अभी हम लोग जिस जगह पर खड़े हैं, जो कैनल का काम जहाँ पर बंद हो गया, वहाँ से जो पानी किसानों के खेत में घुसकर इधर उधर जो फैल रहा है, उस वजह से भारी स्पीड से पानी आने की वजह से आ, किसानों के खेत में की पूरी की पूरी मिट्टी यहाँ से पूरी बह के बह के चली गई। आप देख सकते हो यहाँ पर ये किसानों का खेत है और किसान के खेत से ये नाला नहीं है, ये नाला बिल्कुल नहीं, आप नाला इसको मत समझिए, नाला नहीं है, ये ना ये ज़मीन है। ये खेत में से पूरी की पूरी मिट्टी यहाँ से बह के चली गई, यहाँ से पूरी की पूरी मिट्टी। ये कम से कम तीन से साढ़े तीन एकड़ का जगह है, उसमें से पूरा नाला ही बन गया, खेत में पूरा एक नाला ही बन गया। इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्षति किसानों की हो चुकी है। आप देख रहे हैं कि पूरा ये नाला, पूरी मिट्टी, मतलब सैकड़ों ब्रॉस मिट्टी यहाँ से बह के चली गई है। और इस वजह से अब ये किसान क्या करेगा ना, ये किसान ये खेत के अंदर ना रोपाई कर सकते हैं, और अभी इसको भरने के लिए धूपकाले में अगर भरने की अगर बात आई थी तो कम से कम बीस से पच्चीस से तीस हज़ार रुपया इसमें मिट्टी डालने के लिए लगेंगे। मतलब धान की रोपाई भी नहीं होगी, ये भी क्षति हो गई, और इसको पूरी ज़मीन रेगुलर करने के लिए और मिट्टी डालना पड़ेगा और उसके ऊपर भी हज़ारों रुपये खर्चा करना पड़ेगा। क्या गोसे खुर्द के अधिकारी इसके ऊपर ध्यान देंगे या इसको भी नज़र नज़रअंदाज करेंगे? तो आपने देखे किसानों की आपने व्यथा सुनी है और कहते हैं कि गोसे खुर्द किसानों की ज़िंदगी में हरित क्रांति लाने वाली, लेकिन हरित क्रांति आने के लिए और काफ़ी समय लग सकता है, लेकिन अभी फ़िलहाल हरित क्रांति तो नहीं आई, किसानों की ज़िंदगी बर्बाद होती जा रही है। क्यों कि जिस तरह से गोसे खुर्द के अधिकारियों ने अपनी मनमानी की वजह से, अपनी हलगर्जी की वजह से जिस तरह से कैनलों का पूरा काम नहीं किया, जहाँ वहाँ काम रोक के रख दिए, उसकी वजह से पानी किसा, किसानों के खेत में जाता है और भारी नुकसान यहाँ पर हो रही है। कोई काम नहीं हो रहा है, अधिकारी बिल्कुल सुस्त है, कोई ध्यान देने के लिए तैयार नहीं है। हम कहते हैं कि किसान आत्महत्या क्यों करता है? विदर्भ के अंदर, खास करके विदर्भ के अंदर बहुत सारी किसानों की आत्महत्या हो रही है, वजह क्या है? तो इसके लिए अगर दोषी है तो सरकार की अनास्था है, राज्य सरकार इनके तरफ अनदेखी कर रही है। जिस समय पर जो काम करना चाहिए वो काम नहीं होने की वजह से किसानों की भारी क्षति होती है और मसलन उनको मजबूरन आत्महत्या करने के लिए प्रवृत्त होना पड़ता है। क्या किसानों की आत्महत्या करने के बाद में गोसे खुर्द का पूरा काम करेंगे राज्य सरकार? ये भी एक सवाल खड़ा होता है। किसानों की मांग है कि जल्द से जल्द ये केंद्र का पूरा काम होना चाहिए और जो क्षति हुई है उसका कुछ न कुछ मुआवजा उनको मिलना चाहिए। ये केवल ओपारा की बात नहीं है, डावा कालो जो लेफ्ट कैनल है, लेफ्ट कैनल के पूरा लाखांदूर तालुका में जितने भी गांव आते हैं, जहाँ जहाँ पर भी ये कैनल का काम चालू है, वो सारे किसान त्रस्त है। अभी इस बस भारी बारिश होने की वजह से कई जगह पर कैनल भी फूटे और उस वजह से किसानों की भारी क्षति हुई है। इसकी तुरंत मरम्मत हो जाए और किसानों की जो क्षति हुई है उसका ज़्यादा से ज़्यादा मुआवजा किसानों को मिलना चाहिए, यही किसानों की मांग है। मैं Nishad Lanjewar, MNS news, Bhandara.
MNS NEWS LIVE की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi ऐप download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।